बुद्वार को धरम चाला में शुरू G20 शीखर समेलन की शुरू आथ हो गई दो दिनों तक चलने वाले इस समेलन में विभिन देशों के सतर प्रतिनी धी भाग ले रहे है समेलन में इसमें विज्ञान और प्रद्योगी की पर चर्चा शुरू की गई है इसमें भारत के उर्जा और कारबन प्रतिबंद पर ध्यान के इंद्रित किया जाएगा बैठक में साक्ष आधारित वैज्यानिक सलह प्रदान करके नितीगत विकल्पों को आगे बढ़ाने में मुख्य विज्ञान सलहकारों की शासन के समल धांची में विशेश्ट भूमिका को भी देखा जाएगा G20 Education Working Group Activist पर ITI मदरास के देन प्रोफेसर रगुनाथन रंगास्वामी विशेश भी मौझूद रहेंगे G20 समेलन के अलग-अलग सत्र होंगे पहले सत्र के अंत में सभी देशों के डेलिगेट्स अपना पक्ष रखेंगे दूसरी सत्र में समार्ट उर्जा परिवर्तन भंडारन और प्रबंधन में सदस्य देशों के बीच अनुसंधान और नवाचर सहियों पर चर्चा की जाएगी इसके साथ ही स्थाई उर्जा संक्रमन में संचालित अनुसंधान पर भी चर्चा की जाएगी